सास बहु का रिस्ता हमेशा सही बड़ा बदनाम रहा है जहां एक तरफ बहु को शिकायत रहती है कि उसकी सास कभी मा नहीं बन सकती है तो वहीं सास का ये मानना होता है कि उसकी बहु कभी बेटी नहीं बन सकती है सास बहु की तू-तू-मै-मै की परंपरा बहुत तुरानी हो चुकी है इनके बिच आए दिन किसी न किसी बात को लेकर महायुद्ध छुड़ी जाता है अगर बहु घर में शेर होती है तो सास सवासेर होती है किसी घर में सास की अधिक चलती है तो किसी घर में बहु की अधिक चलती है वैसे जिस घर में सास का गुस्सा खतरनाक होता है वहां हमेशा उसी की चलती है कई बार तो सास के गुस्से के आगे बहु ही नहीं पूरा परिवार भी खौफ खाता है वाई ये आज आपकी जाने नाम वाली सास के बारे में जिनके गुस्ते से पूरा परिवार खौफ जदा रहता है नमस्कार मित्रो स्वागत है आप सभी का विजन एश्रो में वीडियो में आगे बढ़े इससे पहले यदि आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब् बड़ी जल्दी ही गुस्सा आने लगता है इनके अंदर सब ब्रणाम की कोई चीज नहीं होती है इनके घर में सभी काम परफेक्ट चाहिए होती है अगर किसी काम को करने में कोई कमी रह जाए तो इनका गुस्सा फूट पड़ता है ये अपनी बहु से उम्मीद रखती है कि वो घर के सभी काम जल्दी और सही तरीके से निपता है अधिकतर महिलाओं में अपनी बहु से लड़ाई काम को लेकर ही होती है हाला कि जब ये गुस्सा करती है तो कुछ देर बाद शांत भी हो जाती है के नाम वाली सासु मा के नाम वाली सास का गुस्सा बहुत ही खतर चल जाता है इस नाम वाली सासुमा से बहुवी खौफ हाती है इसलिए जहां तक हो सके इन्हें गुस्सा नहीं दिलाए तो अच्छा रहता है एन नाम वाली सासुमा एन नाम की सासुमा का गुस्सा हमेशा उनकी नाक पर ही रहता है इन्हें देखकर ऐसा लगता है कि हमेशा गुस्सा होने का कोई ना कोई बहाना धोंडती है अगर कोई नहीं जरा सा भी छेर दे तो इनका गुस्सा ज्वाला मुखी की तरहा फूट पड़ता है इसलिए आप जब भी इनसे बातचित करे तो बड़ी सोच समझ कर ही करे ये दूसरों की बातों का बहुत जल्दी ही बु करती है और उसका खयाल भी खुब अच्छे से रखती है लेकिन जब इन्हें गुस्सा आता है इनसे बुरा भी कोई नहीं होता है एक तरफ से यह आपकी मा की तरह होती है लेकिन अगर आप कोई गलत काम करती है तो यह आपको मार पिट कर सुधार भी देती है तो मित्रों आज के जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं वीडियो अच्छी लगी हो तिसे लाइक और शेयर करें आज के लिए बस इतना ही फिर मिलेंगे अगली वीडियो में कुछ नहीं जानकारी के साथ तब तक के लिए आप सब को नबुदे ह